बिस्मिल्लाइ रमान इर्रहीम, on the demand of आजात अहिमत फ्रम जम्मुएन का स्मीर, एक यह टिक्नमेंटर की complex number से रेटिव प्रॉब्लम है, which of the following is the real part of cos inverse i, यहनि हमें cos inverse i का real part बताना है, तो यह complex number आएगा, यहनि cos inverse i यह complex number है, और complex number a plus i भी हमने माल दिया, इसकी value इतनी आती है, तो हमें real part यहनि a की value find करना है, जैसे की demand है, और तो इसको हम inverse को जब खतम करेंगे, यहनि इसको right hand side पहुचाएंगे, तो यह cos हो जाएगा, cos of a plus iv हो जाएगा, यहाँ पर cos a plus b की identity अपलाई करेंगे, तो आज जाएगा, cos a cos b, यानि b means iv, और plus से तो minus हो जाएगा, sin a into sin b, यहाँ पर b means iv, cos a plus b की identity लगाएगे, इतना जाएगा, उसके बाद देखेंगे, कि cos के साथ में, अगर i होता है, तो यह cos hypervolic में convert हो जाता है, और sin के साथ अगर i है, तो यह i बाहर भी आ जाता है, और sin hypervolic z में convert हो जाता है, तो हमारा जो right insight है, तो यहाँ पर cos a into cos hypervolic b हो जाएगा, और इस तरफ जो दूसरा factor है, इसमें i हटके i बाहर आ जाएगा, और यहाँ पर sin hypervolic b में convert हो जाएगा, तेखने यह एक complex number है, और इतर भी हम देखेंगे zero add कर देंगे, तो यह complex number है, तो दो complex number जब एक्कुल होते हैं, तो इनका real part, real part के एक्कुल होता है, और imaginary part, imaginary, यह इसलिए imaginary part है, क्योंकि यह आई आई आई, आई से multiply आई, तो जब हम real part को real part के एक्कुल करेंगे, तो real part यह इसमें i नहीं है, cos a into cos hypervolic भी और right hand left में यह 0 है, तो आपस में एक को लोग है, और इसलिए imaginary part है, और imaginary part है, माइनस का sin a into sin hypervolic b, और देखेंगे, दो factor का multiplication 0 है, ज़रूर ही इन दोनों में से एक 0 होगा, जो सिंप्लाइस एक की value होती है, तो cos किस angle की value 0 होती है, cos by 2 की value 0 होती है, compare करने पर a की value जो हमें find करना थी, 5y2 के एक को लागी, thank you very much indeed for listening me.